आज मैं आपको टमाटर को साल भर के लिए स्टोर करने का बहुत बढ़िया तरीका बताने वाली हूँ। वैसे तो आप किसी भी तरीके से टमाटर को स्टोर कर लीजिए, ये महीने भर से ज़्यादा नहीं टिकेंगे। बट आज मैं जो आपको सॉल्यूशन लेकर के आई हूँ, ये मेरी नज़र में सबसे बेस्ट है और काफ़ी यूज़फुल भी है। नॉर्मल सब्जियों के अलावा भी इसे आप कई तरह के स्नैक्स में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं लगभग दो किलो टमाटर। तो जब भी आपको स्टोर करना हो, आप खट्टे वाले टमाटर लीजिए या यूँ कह लीजिए कि देसी वाले टमाटर लीजिए, उनमें खटाई बहुत बढ़िया होती है। तो जब हम इनको स्टोर करेंगे तो ये खट्टे टमाटर हमारे स्टोर होंगे तो हमारी जो रेसिपी है वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि टमाटर लेने के बाद इनको पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है और इनको सूखने देना है या फिर किसी कपड़े की हेल्प से इनका पानी अलग कर लेना है। पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो सबसे पहले तो हम टमाटर के इस तरह से डंठल अलग कर लेंगे और इनको धो करके अच्छे से हम इनको पोंछ लेते हैं। तो हमने टमाटरों को अच्छे से धो लिया है, पोंछ लिया है। अब आपको क्या करना है कि इस तरह से एक थाली लेनी है, कोई सा भी बर्तन ले लीजिए और उसमें आपको टमाटर को इस तरह से गोल गोल शेप में काटते जाना है। शेप से कोई मतलब नहीं है, आप चाहे तो इसको लंबे शेप में भी कट कर सकते हैं, बट गोल शेप में काटने से ये जल्दी ही सूखते हैं। तो चलिए इसी तरह से हम सारे टमाटर काट करके तैयार कर लेंगे और जो ख़राब टमाटर हो, सड़े हुए हों, उनको आपको बिल्कुल भी नहीं काटना है। तो लीजिए, मैंने पूरे दो किलो टमाटर थे लगभग, सभी काट लिए हैं और सभी को मैंने गोल शेप में काटा है। तो चलिए अब हम चलते हैं छत पर, यानी कि धूप में। तो यहाँ पर धूप में मैंने एक प्लास्टिक सीट बिछाई है। आप प्लास्टिक सीट ही लें, कोई कपड़ा वगैरह ना लें, वरना टमाटर का जितना रस है वो कपड़ा एब्जॉर्ब कर लेगा। प्लास्टिक सीट में रस इसका वेस्ट नहीं जाता है और इसको अब हम अच्छे से धूप में सूखने देंगे। तो लगभग इसको तीन चार दिन धूप लग जाती है। बढ़िया धूप होनी चाहिए तो दो दिन में ही सूख जाते हैं, लेकिन जब मैंने इसको डाला तो मौसम ख़राब हो गया तो मुझे लगभग तीन चार दिन लग गए हैं इसको सूखने में। तो लीजिए, हमारे सारे टमाटर खूब अच्छे से सूख चुके हैं। तो ये देखिए, इसकी आवाज़ से आप समझ पा रहे होंगे कि ये बहुत अच्छे से सूखे हैं। टमाटर बहुत अच्छे से सूख जाना चाहिए, अगर ये अच्छे से नहीं सूखेगा तो ये ख़राब हो जाएँगे। अब हम इन टमाटर को डालेंगे ग्राइंडर जार में और इनको हम खूब अच्छे से बारीक पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैं टमाटर का पाउडर बनाने वाली हूँ। ये बेस्ट ऑप्शन है, आप इसको साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं और जब घर पर टमाटर ना हो या किसी भी स्नैक्स में ज़रूरत हो, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो लीजिए, हमने इसको पीस लिया है और इसको हम अलग निकाल लेते हैं एक बर्तन में और इसी तरह से हम और भी टमाटर को पीस लेंगे। तो इकट्ठे पूरा ना भरें, आधा आधा करके ही पीसें ताकि ये खूब अच्छे से पिस जाए।
तो लीजिए, हमने टमाटर को खूब अच्छे से इसका पाउडर जो है पीस लिया है, लेकिन अभी हम इसको छानेंगे क्योंकि हम कितना भी बारीक क्यों ना पीस लें, कुछ इसमें मोटे मोटे से कण रह जाते हैं तो वो नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल फाइन पाउडर बन करके तैयार होना चाहिए। तो ये देखिए काफ़ी ऊपर मटेरियल बचा हुआ है, तो इसको हम फिर से एक बार मिक्सी के जार में डालेंगे और फिर से एक बार पीस लेंगे। तो हमने इसको दोबारा भी पीस लिया है और फिर से हम इसको छान लेते हैं। तो ये प्रोसीजर आपको एक या दो बार करना है ताकि सभी टमाटर खूब अच्छे से बारीक पिस जाएँ। तो हमने इसको फिर से छान लिया है और अब हमारा जो फाइनली टमाटर का पाउडर बन करके तैयार हो गया है। ये जो टमाटर का पाउडर है, इसको आप किसी भी एयर टाइट डिब्बे में भर करके रख लीजिए, साल भर तक ख़राब नहीं होता है। आप पाँच छः महीने को इस इसको एक बार धूप दिखा दीजिए तो ये और भी बढ़िया सेप बना रहेगा। अब आपके पास टमाटर जब भी नहीं हो, चाहे आप कोई भी सब्ज़ी बनाएँ, पनीर की बनाएँ या आलू की, नॉर्मल कोई भी रेसिपी बनाएँ, आप इस टमाटर की जगह पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। और आजकल कई तरह की स्नैक्स में टमाटर पाउडर का यूज़ होता है, जैसे आप अंकल चिप्स वगैरह खाते हो तो उसमें टोमेटो पाउडर का यूज़ किया जाता है। तो इसी तरह से आप प्याज का पाउडर भी बना सकते हैं, अदर पाउडर भी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।